Hello and welcome friends, एक सवाल जो आपके भी मन में अकसर होता है कि जब आपको Python के Shell पर Question दिया जाता है और Question कुछ इस तरीके का हो अब यह देखे, यहाँ पर यह Floor Division Operator है और यहाँ पर यह Modulus Operator है और यहाँ पर यह Plus Operator है और यहाँ पर यह Minus Operator है तो ऐसे में पहले कौन सा करें कैसे हम output predict करें इसका ठीक है तो इसमें बड़ा असान है कोई बहुत इसमें tension लेने वाली बात नहीं है देखे कैसे तो उसे कम लाना है तो 6 आ जाएगा तो यहां 3 आ जाएगा और 3 modular 2 करेंगे तो answer आएगा 1 और 1 में 2 एड़ करेंगे तो 3 और 3 में से 1 माइनस करेंगे तो 2 आएगा तो result इसका 2 आने वाला है यहां पर देख सकते हैं 2 ही आ रहा है इस तरीके से आपको करना है अब देखिए एक और question देता हूँ आप मुझे comment करके बताईएगा कि इसका जो है answer क्या आएगा ठीक है बताईए इसका answer क्या आएगा आप मुझे comment में बता सकते हैं क्या आप मुझे रहा है